तो चलिए प्यारे दोस्तों, इस वीडियो में देखते हैं हम 7.2 के क्वेश्चन नंबर 21 और 22 का सॉल्यूशन। चलिए दोस्तों, कैसे होंगे ये क्वेश्चन देख लीजिए। यहां दोस्तों लिखा हुआ है tan square two x minus three. यहां दोस्तों अगर मैं इस टेन स्क्वायर या फिर tan two x minus three को मैं कंसिडर कर लेता हूं, मान लेता हूं कि ये क्या है, टी है। अगर दोस्तों ये टी रहेगा तो आप जानते हो इसका डिफरेंशिएशन हो जाएगा सेक स्क्वायर एक्स अर्थात टू एक्स माइनस थ्री। अब ये हमारे पास एक्स्ट्रा है तो इसको दोस्तों हम क्या करेंगे, दोबारा से डिफरेंशिएट करेंगे। तो आप जानते हो टू एक्स माइनस थ्री का डिफरेंशिएशन हो जाता है टू, वो टू हमारा यहां पर आ जाएगा आगे, और आप जानते हो ये हो जाएगा d x is equal to में डी टी। उम्मीद करता हूं ये बात आपके समझ में आई होगी। यहां दोस्तों sec square two x minus three d x के प्लेस पर मैं लिख सकता हूं डी टी अपॉन में टू। ये टू यहां से कहां चला गया, नीचे चला गया। अब आप सोचोगे हमारे पास क्वेश्चन में sec square two x minus three तो कहीं है ही नहीं, तो फिर हम रखे कहां पर इसकी वैल्यू। तो दोस्तों आप एक चीज जानते हो बहुत अच्छी तरीके से, और आप ये जानते हो कि भैया टेन स्क्वायर एक्स जो होता है ना, ये आपका होता है sec square x minus one, यानी आप यहां लिख सकते हो सेक स्क्वायर, और आप जानते हो स्क्वायर एक्स के प्लेस पर हमारे पास है टू एक्स माइनस थ्री, यानी मैं इसको ऐसे लिख सकता हूं sec square x minus one, और ये अब आपके पास रहेगा एक क्वेश्चन कुछ इस टाइप से। यहां से दोस्तों dx के आप अंदर मल्टीप्लाई कर लेते हो तो ये आपके पास कुछ ऐसा दिखेगा two x minus three d x, साथ में ये आपके पास हो जाएगा वन डी एक्स। वन को तो लिखे ना लिखे। इसके बाद प्यारे साथियों आप जानते हो कि इसका मैं क्या कर सकता हूं, यहां से इतने इतने के प्लेस पर ये जो आपके पास है इसकी जगह पे लिखा जा सकता है डी टी अपॉन टू। यहां पर लिख के दिखाता हूं, यहां आप लिख सकते हो भाई, क्या लिख सकते हो, डी टी अपॉन टू, जो टू है आपका वो बाहर लेके चला गया मैं, और साथ में क्या रहेगा यहां पर डी टी, इतने तरह के प्लेस पर माइनस। आप ये भी जानते हो कि जो डी एक्स है इसको मैं लिख पाऊंगा अलग से INTEGRATION के अंदर। अब यहां से ये वन बाई टू तो ऐसे ही रहेगा और डी टी का INTEGRATION हो जाएगा टी, जबकि dx का INTEGRATION x हो जाता है, और साथ में आप लगा दोगे यहां पर प्लस के सी। बस अब आपको इतना सा काम करना है कि टी के प्लेस पर टी की वैल्यू रख देनी है, और टी की वैल्यू कितनी थी तो आप कहोगे one by two tan two x minus three और माइनस एक्स प्लस में सी। ये रहेगा दोस्तों आपके क्वेश्चन का बिल्कुल सटीक आंसर, बहुत ही शानदार सा आंसर। तो अगर आपको क्वेश्चन समझ में आया है तो आप जो है दोस्तों वीडियो को लाइक जरूर करें, और दोस्तों अगर आपको क्वेश्चन समझ में नहीं आया है तो आप कमेंट में जरूर लिखें कि आपको कहां पर क्वेश्चन समझ में नहीं आया है। मैं फिर से इसको क्वेश्चन को दोबारा आपको समझाने का प्रयास करूंगा। तो चलिए उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको समझ में आएगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर दूसरे क्वेश्चन को करते हैं। ले लिया भाई स्क्रीनशॉट, चलिए।
क्वेश्चन यहां पर नोट कर लेता हूं दोबारा से। क्वेश्चन क्या है, ये है भैया sec square seven minus four x. कुछ स्टेप से आपको क्वेश्चन नजर आ रहा होगा, कुछ ये हमारे पास क्वेश्चन है भाई, कैसे करेंगे इस क्वेश्चन को करने के लिए भाई थोड़ा सा आपको ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूलों को सीखना बहुत जरूरी है। जिस भाई को भी ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले अच्छी तरह से आते हैं वो इसको, इस प्रकार के क्वेश्चन को आसानी से कर लेगा। कैसे करेंगे देखिए, यहां आपको थोड़ा सोचने की जरूरत है भाई। अगर मैं tan seven minus four x को टी मान लेता हूं, हालांकि हमारे पास यहां है नहीं, पर दोस्तों मैंने इसको मान लिया। अभी देखना ये कहां कैसे हमारे पास आ जाएगा लास्ट में फाइनली टी। अब आप जानते हो इसका डिफरेंशिएशन होता है भाई sec square seven minus four x, और साथ में आप जब माइनस फोर एक्स यानी सेवन माइनस फोर एक्स का दोबारा करेंगे तो सेवन का तो जीरो हो जाएगा और माइनस फोर एक्स का रहेगा माइनस के फोर, वो मैंने आगे डिनोट कर दिया। अब हमारे पास यहां बचेगा डी एक्स बराबर में डी टी। तो उम्मीद करते हैं बात आपको समझ में आई होगी। अब इससे क्या बेनिफिट होगा भाई, इससे बेनिफिट ये होगा कि ये हमारे पास जो इतना इतना आपको नजर आ रहा है, इसके प्लेस पर मैं लिख सकता हूं dt और अपॉन में माइनस के फोर। बिल्कुल सीधी सीधी सी बात ये मैंने यहां पर समझ में आ रही है। अब दोस्तों ये जो आपका वन बाय फोर है माइनस के, इसको बाहर कर लीजिए, ये हो गया बाहर। अब आपके पास यहां बचेगा सिर्फ dt, और आप लोग जानते हो कि भैया dt का INTEGRATION होता है यानी वन dt का होता है t, और साथ में लगा देंगे कांस्टेंट c। बस हो गया काम। माइनस के वन बाय फोर ऐसे ही रखेंगे और t के प्लेस पर t की ये वैल्यू यहां पर हम पुट कर देंगे, यानी कितनी, tan seven minus four x. और भाई ये हमारे पास हो गया क्वेश्चन, प्लस में लगा देंगे c। तो उम्मीद करता हूं क्वेश्चन आपको समझ में अवश्य आया होगा। वो जो t आप ढूंढ रहे थे ना कहां है, वो t आपका यहां पर यूज हुआ फाइनली। तो क्वेश्चन ये भी आपके समझ में जरूर आएगा। और दोस्तों अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक जरूर करें और वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो भाई, ताकि ज्यादा से ज्यादा लोगों तक, ज्यादा से ज्यादा बच्चों तक ये वीडियो जो है वो जा सके। धन्यवाद दोस्तों।